हेलो दोस्तों, नमस्ते। myuniverse tarot में आप सबका स्वागत करती हूँ। My soul family, my viewers, my subscribers, God bless you. आप सब स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपने लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। डियर, आज का भी मैं वीडियो लेकर आई हूँ। आज दोपहर की एनर्जी आपके पार्टनर की, तो आज दोपहर आपके पार्टनर क्या महसूस कर रहे हैं, आपके लिए उनका मूड कैसा है, उनके ट्रू इंटेंशन क्या है, उनका एक्शन क्या होगा, क्या कुछ चल रहा है उनके लाइफ में। तो कलेक्टिव रीडिंग है और सारे साइन के लोग देख सकते हैं, मेल फीमेल मैरिड अनमैरिड सबके लिए है। तो वीडियो को ध्यान से सुनना है और जितनी भी एनर्जी रेजोनेट होती है उतना ही लेना है, बाकी को जाने देना है। <clears throat> चलिए देखती हूँ आज दोपहर की एनर्जी मेरे व्यूवर्स के, पार्टनर्स के, एंजल्स प्लीज़ गाइड करें। क्या बात है भाई, आप देख रहे हो इतने कार्ड में ये कार्ड हर रोज आ रहा है, मोमेंट टू मोमेंट। तो देखिए, बहुत लोग सोचते हैं ना कि सबकी रियूनियन हो रही तो मेरी भी हो रही है। हर इंसान को सबसे पहले खुद के अंदर भी देखना चाहिए, अपने कमियों पे काम करना चाहिए। हर दिन किसी ना किसी की रीयूनियन हो रही है, तो मोमेंट टू मोमेंट क्या होता है, तो सबकी हो रही है तो आज आपकी बारी है, कल उनकी बारी है, क्योंकि सबके कर्म अलग हैं, सबके ब्लॉकेज अपने हैं, सबके लाइफ में जो प्रॉब्लम्स हो रही है रिलेशनशिप में सबके अलग अलग हैं। तो एक साथ कैसे किसी से कंपैरिजन कर सकते हैं, ठीक है। तो मोमेंट टू मोमेंट की एनर्जी है, तो सबकी रीयूनियन हो रही है स्टेप बाय स्टेप, ठीक है। तो देखिए रोज ये कार्ड निकल रहा है, आप गौर कर रहे होंगे, मोमेंट टू मोमेंट की एनर्जी है। <clears throat> देखिए कंपैरिजन भी है, कल भी कंपैरिजन निकला है, देखिए आज भी कंपैरिजन है। कल पेरेंट्स से कंपैरिजन निकल रहा था, वी आर द वर्ल्ड, ठीक है। सबकी एक जैसी एनर्जी नहीं होती। कलेक्टिव रीडिंग का मतलब क्या होता है, जनरल रीडिंग का मतलब क्या होता है, इनर वॉइस, तो इसका मतलब समझिए, ठीक है ना। और अपनी एनर्जी को ट्रिगर मत कीजिए और किसी से कंपैरिजन नहीं, अपनी एनर्जी को बैलेंस कीजिए, कंप्लीशन की एनर्जी में आइए अगर जो अपने आप को ट्रिगर कर रहे हैं, ठीक है ना। आपके साथ क्या हुआ नहीं हुआ ये आप जानते हो, गॉड जानते हैं। ये एनर्जी है, ये एनर्जी कभी भी चेंज हो सकती है। मूड है, एनर्जी है। आपकी एनर्जी याद कीजिए कि आपकी एनर्जी कभी ट्रिगर होती है, कभी खुशी, कभी गम, कभी झगड़े, कभी चिड़चिड़ापन, नींद नहीं आना, कभी बहुत नींद आना। तो आपकी एनर्जी किस तरह काम करती है, एनर्जी वही चीज होती है, ठीक है। तो इनोसेंस, तो ये चीज एनर्जी का मतलब समझिए कि क्या है, ठीक है।
जिनकी बात मुलाकात हुई है, रियूनियन हुई है, ज़रूर कमेंट में लिखें। और एक चीज़, हाँ, आज मैंने सुबह का वीडियो जो डाला है उसमें किसी ने कहा कि मैम, कमेंट में लिखा हुआ था, इतना दूर ट्रैवल कर कर आप उनसे मिलने जाओगे, बाबू समय देख लो कैसा है, आप मैरिड हो अनमैरिड हो, आपकी फैमिली जानती है, उनकी फैमिली जानती है या नहीं जानती है, समय कैसा आ गया है, समय पर फोकस कीजिए, समझे। अगर आपके पार्टनर, आप फीमेल हो सकती हो, आप फीमेल की वाइब्रेशन थी, लेकिन अगर मेल है तो वो आपके पास क्यों नहीं आ सकते हैं, ठीक है। आप शायद उड़ीसा और गुजरात की बात हो रही थी, तो आप ही सोचो कि आप ट्रैवल कर कर आओगे, समय कैसा चल रहा है, कि आपकी फैमिली जानती है, उनकी फैमिली जानती है। तो ये मैं गाइड कर रही हूँ, मोटिवेट कर रही हूँ। बहुत लॉन्ग जर्नी और आपके बारे में कोई नहीं जानता, आपके पार्टनर के बारे में, तो कभी भी ये रिस्क मत लीजिएगा। समय कैसा चल रहा है न्यूज़ देखिए, ठीक है। प्यार के चक्कर में अपनी ज़िंदगी बर्बाद नहीं करना है। जिन्हें प्यार है वो आपके पास आएंगे, ठीक है। अगर जाना भी है किसी से मिलने तो पूरी फैमिली जाने तभी मिलिए, ठीक है। उनकी फैमिली, आपकी फैमिली और आपके पार्टनर को जानती है तो ठीक है। बिना सोचे समझे किसी तरह का रिस्क नहीं लेना है, ठीक है। माइनस ray of peace69 पे मैंने वीडियो में कमेंट में पढ़ा, लेकिन मैं हर का जवाब बाबू कमेंट में नहीं दे सकती हूँ ना। एक नहीं है, बहुत लोग मेरे साथ बहुत काम है, ये तो मैं आपको गाइड सबके लिए ये चीज़, बहुत लंबा जर्नी हो और आपके रिश्ते के बारे में कोई नहीं जानते हैं, कभी भी आप लॉन्ग जर्नी पर नहीं जाना मिलने, ठीक है। समय बहुत खराब चल रहा है, ठीक है। किसका मूड कैसा है, कभी भी ये गलती मत कीजिएगा, ठीक है। प्यार है तो आकर मिलेंगे, और अगर प्यार है तो दोनों फैमिली में बात होगी, लेकिन इतना लॉन्ग डिस्टेंस आप जाओगे फीमेल होकर मिलने, अगर कुछ ऐसी बातें हो गई बाबू तो फिर क्या होगा, रिस्क नहीं लेने का, ठीक है। अगर उनकी शायद मदर है तो आप अपने पेरेंट्स से, फैमिली से बात कराइए, बिना डिस्कस किए कभी भी। अगर अनमैरिड हो तो भी की बात करो, कभी भी ये कभी गलती मत करना आप लोग, कहीं दूर बिल्कुल मत निकलना। न्यूज़ देख रहे हो ना, कैसे कैसे न्यूज़ आ रहे हैं। रिश्ता प्यार है तो सही है, तो आकर मिलिए, कमिटमेंट की बात कीजिए। फोर ऑफ वॉन्ड्स, प्यार के चक्कर में पूरी जिंदगी बर्बाद नहीं करना है, बिल्कुल नहीं। जिंदगी बहुत अनमोल है।
The hangman, knight of swords. अपना मेहनत कीजिए, मैनिफेस्ट कीजिए, रिश्ते होंगे तो ज़रूर बन जाएंगे, लेकिन इतना लॉन्ग डिस्टेंस सही नहीं है। और आज का समय आप जान रहे हो, अभी अभी कुछ मैंने घटनाएं सुनी हैं, ये सब ठीक नहीं है। आंख मूंद कर किसी पर विश्वास, जब तक दोनों की फैमिली ना माने बाबू, मैं कह देती हूँ अपने से कोई रिस्क मत लेना, ठीक है। और जब भी जाओ पूरी फैमिली के बोल कर जाओ। अगर बाहर भी आप लोग पढ़ते हो, स्टडी करते हो, हॉस्टल वगैरह में रहते हो, तो ये चीज़ तो और बिल्कुल मत करना, ठीक है, बिल्कुल मत करना ये सब। कितने सारी न्यूज़ देख रहे हो, ठीक है। ये guidance सबके लिए, एक के लिए नहीं है, मैं सबके लिए बोल रही हूँ, ठीक है। जय माँ, जय दुर्गा काली शेरा वाली माँ, जय माता रानी, जय बाबा बजरंगबली। सबको सद्बुद्धि दीजिए, सबके रिश्ते बैलेंस में रहो, किसी के साथ गलत ना हो, बस मैं यही चाहती हूँ। मैं इतना गाइड क्यों करती हूँ हर वीडियो में, कितना मोटिवेट करती हूँ, क्यों करती हूँ कि आपकी ज़िंदगी बहुत अनमोल है, ठीक है। आपकी ज़िंदगी बहुत अनमोल है, उस ज़िंदगी को देखिए। आपसे बहुत लोग जुड़े हैं, उनके बारे में भी सोचना है, ठीक है। साइन बता दूं, एरिस, लियो एंड सैजिटेरियस हैं, Libra, Aquarius, Gemini, Capricorn, Taurus, Virgo की एनर्जी है और कप्स की एनर्जी नहीं है, ठीक है। देखिए आपके पार्टनर मिलना चाह रहे हैं, बहुत सारे व्यूअर्स आपके पार्टनर रीयूनियन के लिए आ रहे हैं, ठीक है। लेकिन उनकी फाइटिंग हो रही है थर्ड पार्टी से, खुश नहीं है। और ये पर्सन जो भी है आपके पार्टनर, फोर ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है, यानी कि बहुत सारे व्यूअर्स आपकी स्पिरिचुअल कनेक्शन है। ये कह सकते हैं कि कंप्लीशन, कि आपके पार्टनर अधूरा फील कर रहे हैं। इस दौरान आपके पार्टनर इमोशंस तो है उनके दिल में, प्यार तो है, लेकिन बहुत ज़्यादा ये अपनी ज़िंदगी से फाइट कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि कहीं ना कहीं आजकल की एनर्जी में आपके पार्टनर आपके लिए लड़ रहे हैं, ठीक है। उनके लाइफ में काफ़ी परेशानी है, काफ़ी दुख है और काफ़ी उलझने बढ़ चुकी है, क्योंकि आपके पार्टनर आपको कमिटमेंट देने की तैयारी पूरी जोरों शोरों से कर रहे हैं, बट आप देख रहे हो कि आपके पार्टनर की किस तरह फाइटिंग, झगड़े हो रहे हैं, ठीक है, किस तरह टावर आ रहे हैं, किस तरह स्ट्रेस ले रहे हैं। आप अपने पार्टनर की एनर्जी को ही देख लो, क्या कि आपके पार्टनर इनोसेंस यानी आपके लिए प्यार, इमोशंस बहुत स्ट्रांग फील कर रहे हैं, लेकिन एक बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन तो हुआ है आपके पार्टनर के दिलो दिमाग में, उनके लाइफ में।
कि आपके लिए फाइट कर रहे हैं। आप देख सकते हो five of wands, three of sword, the hierophant and tower. तो आपके पार्टनर के लाइफ में टावर क्यों आ रहा है, क्यों इतनी फाइटिंग झगड़े हो रही, क्यों थर्ड पार्टी खिलाफ है, क्यों आपके पार्टनर इतने अधूरा फील करें? क्योंकि ये एक बहुत बड़ा साजिश चल रहा है। क्योंकि आपके पार्टनर जिद पे हैं कि हर हाल में उन्हें आपके साथ ही आगे बढ़ना है, आपके साथ कमिटमेंट है, आपके साथ मैरिज है, आपके साथ फ्यूचर है। अगर ये कर रहे हैं तो शायद आपसे कह नहीं पा रहे, क्योंकि यहाँ फाइव ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी है। इतने सारे लॉसेस में जो इंसान रहेगा वो क्या अपनी लाइफ की स्टोरी आपको बताएगा? ठीक है, तो यहाँ पे जहाँ सच्चा प्यार होता है उसके पार्टनर बिल्कुल टूट जाते हैं, बिखर जाते हैं, पाने की चाह में पूरी तरह बर्बाद हो जाते हैं। ये होता है ट्रू लव, ये होता है प्यार के लिए। ठीक है, जो यहाँ पे बहुत सारे व्यूवर्स आपके पार्टनर इस वक्त समझ में नहीं आ रहा है, ये दिल की सुने या दिमाग की सुने, ठीक है, लेकिन ये पर्सन के लाइफ में जो अगर फाइटिंग झगड़े हो रहे हैं तो भाई सिर्फ आपको लेकर, ये अपनी जिंदगी में आपको वापस लाना चाहते हैं। अगर थर्ड पार्टी आप दो आपके खिलाफ है तो खिलाफ है, क्योंकि यहाँ झगड़े फाइटिंग बहुत हो रहे हैं। आपके पार्टनर आपकी तरफ बढ़ना चाहते हैं, आपके पार्टनर आपको याद कर रहे हैं, मिस कर रहे हैं, अपनी जिंदगी में वापस लाना चाहते हैं। ऐसा नहीं वो आज भी आपका इंतजार कर रहे हैं, लेकिन the hangman, five of wands, three of swords, then tower की एनर्जी। कुछ व्यूअर्स आप कमिटेड हो, लेकिन इस कमिटेड कमिटेड अगर आप दोनों की कमिटमेंट भी हुई है तो भी यहाँ बहुत सारे लोग हैं जो आपके रिश्ते को पूरी तरह निचोड़ने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि अब आपके पार्टनर स्टैंड लेना चाहते हैं, आपको स्टेबिलिटी ऑफर देना चाहते हैं, खुद पर काम करना चाहते हैं, मेहनत करना चाहते हैं। ये किसी पे अब डिपेंडेंट नहीं रहना चाहते हैं, चाहे वो किसी के खिलाफ जाए, बट ये पर्सन आपको अपनी ज़िंदगी में वापस लाना चाहते हैं। ठीक है, इमोशंस तो है आपके पार्टनर को, ठीक है, लेकिन यहाँ आपके लिए ये फाइट कर रहे हैं, ये पर्सन आपके लिए फाइट कर रहे हैं। बाबू मैं इतना ज़रूर बोलूँगी, मैं जितना गाइड करती हूँ प्लीज़ उस guidance को ज़रूर फॉलो करेंगे। जो जो guidance फॉलो करते हैं मेरे कमेंट में ज़रूर लिखेंगे, और आपने देखा होगा guidance से क्या बदलाव आता है। आपकी ज़िंदगी को बचाना है, आपको वो हक दिलाना है, नहीं तो लाइफ में आपको आगे बढ़ना है, किसी से गिड़गिड़ाना नहीं है। सेल्फ डिपेंडेंट, सेल्फ लव पर फोकस करना है। याद रखिएगा ये दीदी की guidance है, ये guidance आपको काम करेगी। ठीक है, तो अपने आप को भी ध्यान दीजिए, सिर्फ आपके लिए मैं बोलती हूँ। ठीक है, यहाँ पे एक, यहाँ पे ट्रुथ ये है, सच ये है कि आपके पार्टनर यहाँ पे आपके लिए फाइट कर रहे हैं, रियल।
यहाँ पे इस इमोशंस को आप देख सकते हो कि जिस तरह पेन में है, समझ में नहीं आ रहा कि किसका सुनूं, दिल का सुनूं, दिमाग का सुनूं, क्या करूं। लेकिन आपके पार्टनर आप में सारी दुनिया देखते हैं, ठीक है। आपके पार्टनर आप में सारी दुनिया देखते हैं, आपसे उन्हें कंप्लीशन है, आपसे उन्हें खुशी है, लेकिन आपके पार्टनर का दिल और दिमाग कह रहा है कि वो आपके तरफ बढ़कर ही रहेंगे। देखिए मोमेंट टू मोमेंट कंपैरिजन क्यों हो रहा है, या आपको स्पाई करें, आपके लिए पैशनेट फील करें कि आपके जैसा जीवन साथी और आपके साथ पार्टनर उन्हें नहीं मिल सकता, ठीक है। अब इनको अकेलापन कर रहा है, वो आपको खुद से दूर जाते देखकर उन्हें अच्छा भी नहीं लग रहा, वो वापस अपनी जिंदगी में लाना चाहते हैं आपको, ठीक है। आपके पार्टनर आपसे प्यार करते हैं, ठीक है। जहां मैरिज की बात हो रही, कमिटमेंट की बात हो रही है, तो दोनों तरफ बात करना चाहिए तो ज़्यादा अच्छा होगा, चाहे आपके पेरेंट्स हो चाहे उनके पेरेंट्स हो। इतनी फाइटिंग से क्या होना जाना है, दोनों ही दर्द में हो, ठीक है। तो कुछ व्यूअर्स मुझे लग रहा है कि यहाँ पे बहुत सारे व्यूअर्स ऐसे भी हैं जो आप स्ट्रेस ले रहे हो, आपके अंदर भी गुस्सा है, ठीक है। आपके मन में कुछ बातें चल रही है कि इसने मेरा दिल तोड़ा है, आपका भी जी चाह रहा है कि मैं गुस्सा करूं, फाइट करूं, किस पर उतारूं। आपका भी दिल, इसमें से बहुत सारे व्यूअर्स आपकी एनर्जी ऐसी है, लेकिन कुछ व्यूअर्स आपकी एनर्जी ऐसी भी है कंप्लीशन की आप उनके बगैर बहुत अधूरा फील कर रहे हो। आप ऐसा सोच रहे हो कि काश मैं ही एक बार कॉल मैसेज कर कर देखती, मैं ही एक्शन कर कर देखती या देखता। आप कोशिश कर रहे हो बट कर नहीं पा रहे हो। आपको पता है कि कुछ भी बात होगा, कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स हो जाएगी। तो कुछ व्यूअर्स आप खुद को ट्रिगर कर रहे हो, कुछ व्यूअर्स आप खुद को अकेलापन महसूस कर रहे हो। लेकिन यहाँ पे आपके पार्टनर देखिए, यहाँ वी आर द वर्ल्ड और द वर्ल्ड की एनर्जी है, दो दो कार्ड्स हैं, आप पे पूरी दुनिया उनकी है। ये साइकिल कंप्लीट करना चाहते हैं आपसे मिलकर, रीयूनियन और कमिटमेंट देकर, ठीक है। आपके पार्टनर इस वक्त सिर्फ और सिर्फ आपके बारे में सोच रहे हैं, ठीक है, क्योंकि आपके लिए लॉयल है, आपको एक पल के लिए ओझल नहीं कर रहे, मतलब जैसे होता है ना कि दिलो दिमाग से नहीं निकाल पा रहे हैं और लगातार आप पर नजर रख रहे हैं। कंपैरिजन किया जाए तो आपके जैसा कोई जीवन साथी, दोस्त, हम सफर नहीं मिल सकता। और इस दौरान ये इमोशंस भी फील कर रहे हैं और अपनी लाइफ से आपको दूर जाता नहीं देख पा रहे हैं और आपको याद करें, समझ नहीं आ रहा कि करे तो क्या करे। पेनफुल सिचुएशन है, फाइटिंग है, झगड़े है, टावर है, इनको बहुत झटका मिल रहा है क्योंकि ये आपके लिए आगे बढ़ना चाहते हैं, आपके लिए ये फाइट कर रहे हैं, ये भी किसी के खिलाफ जा रहे हैं जहाँ इस रिश्ते को तोड़ने में बहुत सारे लोग लगे हुए हैं। इवन कि जो भी करना हो, चाहे कि किसी स्पिरिचुअल गुरु से तंत्र मंत्र ब्लैक मैजिक स्पेल वगैरह भी चल रहा है, और आपके पार्टनर ये सोचकर थोड़ी बहुत हेल्थ इशू भी हो रही है। आपके और आपके बीच में कुछ ना कुछ तो किया जा रहा है, और असर कहाँ हो रहा है? आपके पार्टनर के ऊपर, आपके पार्टनर के ही लाइफ में हो रहा है। देखिए याद कीजिए, जो जैसा करता है उसी के घर में फिर वापस जाता है। जो गलत करता है, स्पेल ब्लैक मैजिक करता है, घबराइए नहीं, वो जो कर रहा है उसी के घर में फाइटिंग झगड़े हो रहे हैं। सबसे ज्यादा आपके पार्टनर को ही दर्द पेन हो रहा है। प्यार होने के बावजूद भी वो आपका इंतजार कर रहे हैं, आपके लिए लड़ रहे हैं, लेकिन देखिए लोगों की भीड़ कैसी है कि आप दोनों को अलग करने की साजिश कर रहे हैं। देखा जाए इस टाइम वो पर्सन स्टेबिलिटी नहीं ढूंढ पा रहे, लेकिन आपको देना चाहते हैं कमिटमेंट। ये भी देख लीजिए, कंप्लीशन की एनर्जी और यहाँ पे सेवन ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी। कितने परेशान हैं वो, इस टाइम स्टेबिलिटी ढूंढ रहे हैं, लेकिन करे तो क्या करें। आपके साथ स्टेबिलिटी ढूंढ रहे हैं, आपके साथ कमिटमेंट ढूंढ रहे हैं, आपके साथ रीयूनियन, आपके साथ मैरिज फ्यूचर प्लानिंग कर रहे हैं, लेकिन आप देख लो किस तरह की वाइब्रेशन है। कितने लोग जलते हैं सच्चे प्यार से, ठीक है, कितने लोग हैं जो, देखिए होता है, अगर आपका स्ट्रांग प्यार रहा, डिवाइनली गाइडेड हो, तो समझ जाइए कि सफर में बहुत सारे ऑब्स्टिकल हैं, ठीक है। बहुत लोग जलेंगे, बहुत लोग तोड़ेंगे, बहुत लोग बर्बाद करेंगे, लेकिन आखिरकार डिवाइनिंग टाइम पे जीत होती है। अभी आप देख लीजिए कि आपके पर्सन के क्या हालात हैं, किस तरह पेनफुल सिचुएशन में हैं, कितना अकेलापन, कितना तन्हा महसूस कर रहे हैं, क्योंकि आप लोग हमेशा एक दूसरे के दिल और दिमाग में रहते हो और आपके बगैर इनका क्या हाल हो सकता है। आज ऐसा है तो फ्यूचर क्या होगा। इन्हें स्टेबल होना है और आपको कमिटमेंट देना है, एक्शन भी लेना चाहते हैं, फाइनेंशियली भी स्ट्रांग और होना चाहते हैं। हाँ, लेकिन किसी से ये दूर जाने की प्लानिंग कर रहे हैं, चाहे वो कोई भी हो, जो लोग भी आपके खिलाफ है, किसी से ये दूर जाना चाहते हैं, ये प्लानिंग कर रहे हैं। हो सकता है कुछ अच्छे काम की तलाश में हो, अच्छे जॉब की तलाश में हो, ताकि वो आपको स्टेबिलिटी ऑफर कर पाए।
इमोशंस तो है, लेकिन ये चीज इनका सपोर्ट नहीं कर रहा, इनको ट्रिगर कर रहा है। शायद इनके लिए कुछ बचा नहीं, कोई खुशी बचा नहीं, कोई इनको समझ नहीं पा रहा है कि इनके दिल में किसके लिए प्यार है, किसके लिए रिस्पेक्ट है, लेकिन ये चाहते हैं चीजें सही हो, ठीक है। इनका कोई सपोर्ट नहीं कर रहा, लेकिन इनका दिल कह रहा है कि मैं अब, अब जैसे भी मैं बैलेंस नहीं कर पा रहा हूं, लेकिन मैं अपने दिल, अपने दिल मतलब अपने इनर वॉइस की सुनूंगा, अंतर आत्मा की सुनूंगा, जो मेल और फीमेल हो, ठीक है। स्ट्रेस होना, कंप्लीशन होना चाहिए, आपका साथ चाहिए। देखिए इनको भी, देखिए जो एनर्जी आ रही है ना, सपने जैसे आपके हैं कि आप दोनों को एक दूसरे को कमिटमेंट चाहिए, आपके साथ घर बनाना है, आप दोनों एक दूसरे के बिना रह नहीं सकते, आप दोनों का प्यार स्ट्रांग है, फिर भी फाइटिंग झगड़े हो रहे हैं। कुछ इतने बुरे प्रभाव होते हैं इनके लाइफ में कि आपके पार्टनर शेयर नहीं कर पाते हैं कि क्या आपसे कहे। उदासी, परेशानी, झगड़े और फाइटिंग, आपके खिलाफ ऐसा हो रहा है, आपके खिलाफ ऐसा हो रहा है, ऐसा वो आपके पर्सन नहीं कह सकते हैं, लेकिन फिर भी इनके दिल में है कि वो आपको स्टेबिलिटी ऑफर करे, कमिटमेंट करे, दोनों साथ रहें, एक घर बनाएं। कुछ लोग मैरिड लाइफ में भी काफी उलझने में देख पा रही हूँ। कुछ व्यूअर्स आपके मैरिड लाइफ में भी काफी ऑब्स्टिकल आ रहे हैं और किसी की बुरी दृष्टि तो है। अगर आप लोग मैरिड लाइफ में भी बहुत सारे प्रॉब्लम्स आ रहे हैं, किसी और के वजह से आपका घर टूट रहा है, आपका देखिए यहाँ पे दिख रहा है कि बहुत लोग कमिटेड हैं, लेकिन किसी और की वजह से कहीं ना कहीं बहुत सारे ऑब्स्टिकल आ रहे हैं। ये पार्टनर जो भी हैं आपसे बात करना चाहते हैं, आपसे बात करने की कोशिश करें, अपनी जिंदगी में वापस लाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन उलझने देखिए सुलझने का काम नहीं करें। जब भी स्टैंड लेने की कोशिश करते हैं तो देखिए कितने लोग हावी हो जाते हैं। देख लीजिए आपके पार्टनर की एनर्जी खुद ही देख लीजिए किस तरह इंतजार कर रहे हैं कि उनकी जिंदगी में आप वापस आ जाओ, चाहे कुछ भी करना हो, प्रेयर हो, प्रार्थना हो, मैनिफेस्टेशन हो। काफी सोच रहे हैं और टूट रहे हैं, लेकिन ये मिलना चाह रहे हैं। कितने लोग से ये भीड़ रहे हैं, लेकिन सारे दुख परेशानी को ये रिलीज करना चाहते हैं, आपको अपनी जिंदगी में लाना चाहते हैं, रिश्ते को कहा जाए तो बैलेंस करना चाह रहे हैं। इन्होंने एक कोशिश की, बात रखी आपको लेकर, और सिचुएशन देखिए कहां से कहां पहुंच चुका है।
चाहे वो अपने अच्छे जॉब की तलाश में स्टेबिलिटी ढूंढ रहे हैं आपके लिए, क्या करना है नहीं करना है ये सोच रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे इनोसेंस की एनर्जी है। कितना याद करें, कितना मिस कर रहे हैं, शायद इनको नींद भी ना आती हो। आपसे बातचीत भी अगर होती हो तो खुलकर आपसे ये कह नहीं पा रहे हैं। इन्होंने जानबूझकर आपसे दूरियाँ भी बनाई है किसी रीजन्स की वजह से, क्योंकि इनके लाइफ में कुछ भी अच्छा नहीं चल रहा। ये खुद को भी इग्नोर किए हैं, आपके पार्टनर ने खुद को इग्नोर करके खुद को ट्रिगर किया इन्होंने, और ये आना चाहती हैं आपकी तरफ, तेजी से बढ़ना चाह रहे हैं, आपसे मिलना चाह रहे हैं। बहुत सिचुएशन में उथल पुथल है आपके पार्टनर की, क्योंकि इन्होंने स्टैंड लेना शुरू किया, इन्होंने चीजें ठीक करना शुरू किया, आपके फेवर में स्टैंड लेने की बात की, कमिटमेंट की बात की, आपके साथ रहने की बात की, अलग घर रहने की बात की। देख लीजिए क्या कुछ चलने लगा। आपसे आपसे दूर नहीं रहना चाहते आपके पार्टनर। बहुत ड्रामा हो रहा है, देखिए यहाँ भी ड्रामा, यहाँ भी ड्रामा, यहाँ भी ड्रामा, और किसी तरह का टावर आया। किसी स्पिरिचुअल गुरु का सहारा लेकर आप दोनों को अलग करने की साजिश भी हो रही है। क्या मिलता है किसी को घर तोड़कर, प्यार को तोड़कर? लेकिन यहाँ पे आपके पार्टनर आपकी लॉयलिटी दिख रही है। Completion and king of swords, the world, four of wands, we are the world. आप उनकी दुनिया हो। आपके पार्टनर खुलकर कह रहे हैं कि आप उनकी दुनिया हो। तो इनका साथ कोई नहीं दे रहा, आप दोनों के रिलेशनशिप में कोई साथ नहीं दे रहा, ठीक है। आपके पार्टनर हो सकता है इस बार अकेला रहना भी पसंद कर रहे हो, काफी डीप थिंकिंग भी कर रहे हैं, लेकिन आपके पार्टनर आपके लिए फाइट कर रहे हैं यहाँ पे, सिर्फ आपके लिए। ये सह रहे हैं, सुन रहे हैं, लेकिन इनोसेंस की एनर्जी ये देख लीजिए। आ रहे हैं रियूनियन के चांसेस मुझे यहाँ पे बहुत स्ट्रांग दिख रहे हैं, ठीक है। बट यहाँ पे आपको अपने रिश्ते को बचाने के लिए यहाँ प्रेयर करने की ज़रूरत है, मैनिफेस्ट करने की ज़रूरत है, ट्रिगर करने की ज़रूरत नहीं। ऐसा नहीं कि ये इंसान आपको हर बात बताए, झगड़े, फाइटिंग क्या हो रहा है, अगर हर बात आपसे वो नहीं कहते हैं, क्योंकि वो किंग ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी में रहते हैं।
ठीक है? वो हर बात आपसे नहीं कह सकते, लेकिन इनका क्या लॉस हो रहा है? आपके ना होने से इनकी ज़िंदगी में अगर कोई सपोर्ट नहीं कर रहा है, क्या इनके साथ हो रहा है, ये आपसे कह भी नहीं पा रहे हैं। और थोड़ी हेल्थ इशू भी हो रही है, फैमिली ड्रामा, फैमिली प्रॉब्लम्स बहुत हो रही है, और किसी स्पिरिचुअल गुरु से आप दोनों को अलग करने की साजिश भी ज़ोर तोड़ से चल रही है। कोई इनको फेवर नहीं कर रहा, और दोनों को, दोनों आपके और आपके पार्टनर के खिलाफ हैं लोग, लेकिन आपके पार्टनर आपका साथ नहीं छोड़ेंगे, कभी भी नहीं। ठीक है? तो जैसे पार्टनर कहा जाए तो इस वक्त जो पार्टनर का फीलिंग्स, इमोशंस है, वो आपके लिए फेवर कर रहा है। इनके इमोशंस, इनके प्यार, इनकी लॉयलिटी ये आपको फेवर कर रहा है, लेकिन इनको और आपको कोई भी नहीं फेवर कर रहा। दुख परेशानी कितना रिलीज करे, कितना प्रॉब्लम झेले, तो हर बात आपके पार्टनर आपसे शेयर नहीं कर रहे हैं। ठीक है? बहुत परेशानियां, बहुत परेशानियां आपके पार्टनर के लाइफ में आप देख सकते हो। ठीक है? इन अब अपने अंतरात्मा की सुनने वाले हैं, अब आपसे दूर नहीं रहने वाले हैं। वो तेजी से प्लानिंग कर रहे हैं आपसे बढ़ने के लिए, किसी न किसी को छोड़ना चाह रहे हैं, कि कहीं ना कहीं से तो ये भागना चाह रहे हैं, कहीं ना कहीं से तो ये निकलना चाह रहे हैं और एक नई शुरुआत चाह रहे हैं। कहा ना, दो दो कार्ड्स आ चुके हैं। आप उनकी दुनिया, आप उनकी वर्ल्ड हो, कंप्लीशन आपसे वो खुद को पूरा समझते हैं। फोर ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है, बहुत दर्द में है वो, और ये दर्द सिर्फ आपके लिए सह रहे हैं। और जो लोग आपके खिलाफ कुछ ना कुछ कर रहे हैं, चाहे स्पेल, ब्लैक मैजिक जो भी हुआ इधर उधर से, लेकिन ये अपने आपके पार्टनर के घर में ही, लाइफ में ही प्रॉब्लम्स आ रही है। वो तो आपके लिए देखिए स्टक है। नेक्स्ट एक्शन, इस वक्त आपके पार्टनर स्टक हैं, मिस बहुत कर रहे हैं, आपको छोड़ नहीं सकते, आपकी रिस्पेक्ट करते हैं। दुनिया एक तरफ है, अब आप एक तरफ है, लेकिन ये आएंगे और एक ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है। कॉल मैसेज कर सकते हैं, ठीक है। बहुत सारे व्यूअर्स, कुछ हो ना हो, लेकिन आपके पार्टनर आपकी रिस्पेक्ट करते हैं। एक ट्रांसफॉर्मेशन चल रहा है, आपकी तरफ बढ़ने वाले हैं। कुछ एनर्जी में अग्रेसिव एनर्जी भी है, क्योंकि एनर्जी बैलेंस नहीं है। आपको वीडियो कॉल कर सकते हैं, बातचीत कर सकते हैं, टेक्स्ट कर सकते हैं, स्टेटस लगा सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं, क्योंकि आपको ये बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं, लेकिन सिचुएशन में स्टक हैं, लेकिन बहुत जल्द आपसे मिलने भी वो आ रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ एट नंबर इंपॉर्टेंट दिख रहा है, फाइव नंबर इंपॉर्टेंट दिख रहा है, टेन नंबर इंपॉर्टेंट दिख रहा है, लेकिन यहाँ आपको खुद की एनर्जी को बैलेंस करना है, खुद की एनर्जी को ट्रिगर नहीं करना है। एनर्जी कहती खुद को ट्रिगर करोगे तो वो भी ट्रिगर ही होएगा। अगर आप खुश रहोगे, मैनिफेस्ट करो, तो वो भी वही चीज करेगा।
ठीक है? तो रिश्ते में, जर्नी में सबको समझना है। अब आपके पार्टनर ने जो किया ये आप जानते हो, क्योंकि एक कलेक्टिव रीडिंग होती है, जनरल रीडिंग है। लेकिन मेरे guidance को जरूर फॉलो कीजिएगा। बहुत सारे व्यूअर्स न्यूज़ देखिए, ये सब देखिए, ज़रूरी है बाबू। और अपनी कहीं भी जाइए पूरे प्रिकॉशन के साथ जाइए। समय सही नहीं चल रहा, क्योंकि आप देख रहे हो ना कितने लोगों की कितनी नज़र है, कैसी। फाइव ऑफ वॉन्ड्स देखिए, थ्री ऑफ सोर्ड्स देखिए, फाइव ऑफ पेंटिकल्स देखिए, द टावर देखिए। कहीं जाइए, फैमिली किसी को बता कर जाइए, लिख कर जाइए। जब तक अगर बहुत लॉन्ग डिस्टेंस है, दोनों अनमैरिड हो, किसी को बातचीत नहीं है किसी से, ऐसे कभी भी लॉन्ग डिस्टेंस नहीं मिलने उलने जाना बाबू। ये मेरे तरफ से guidance है, क्योंकि हम लोग न्यूज भी देखते हैं, ठीक है, बहुत कुछ हैंडल करते हैं, इसलिए मैं कह रही हूँ कभी भी ये गलती मत करना, चाहे मेल हो या फीमेल हो भाई, जिंदगी सबकी प्यारी है, इज्जत सबकी प्यारी है, तो अपना ध्यान रखते हुए कोई स्टेप बढ़ाना, नहीं तो जिंदगी में अपने बदलाव लाओ, खुश रहने की वजह ढूंढो, ठीक है। तो बहुत सारे व्यूवर्स आपके पार्टनर, अगर guidance आपको अच्छी लगी हो तो बाबू जरूर कमेंट में लिखिए, मेरे guidance को फॉलो कीजिए। या मुझे बुरा नहीं लगा, मुझे अच्छा लग रहा है, मैं किसी को गाइड कर रही हूँ, ये जीवन मिला है बाबू, ठीक है। तो आपके पार्टनर आपसे बातचीत कर सकते हैं, बहुत जल्द रीयूनियन होने वाली है। जिनकी बातचीत हुई है जरूर कमेंट में लिखिएगा, ठीक है। और एक ट्रांसफॉर्मेशन चल रहा है रीयूनियन के लिए, तो घबराइए नहीं, मैनिफेस्ट कीजिए। सारी दुनिया आप में उनको दिखती है, मिस कर रहे हैं, आपकी रिस्पेक्ट करते हैं। थोड़ा परेशानी इनके लाइफ में बहुत बढ़ चुकी है, ठीक है। किसी तरह का लड़ाई झगड़े झटका, कुछ टावर, कुछ ना कुछ तगड़ा हो रहा है इनके लाइफ में, क्योंकि उन्होंने आपके लिए स्टैंड लिया इसलिए, ठीक है। वो अपना प्यार सिर्फ आपको देना चाहते हैं, किसी और को नहीं। तो ये थी दोपहर की एनर्जी आपके पार्टनर की। तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, प्यार दीजिएगा, मुझे मोटिवेशन मिलता है, सपोर्ट मिलता है। guidance को जरूर करना बाबू फॉलो, क्योंकि ज़िंदगी का सवाल है, इज्जत का सवाल है, सबके पेरेंट्स सबकी फैमिली होती है, वो भी देखना है, ठीक है। अगर ये guidance को फॉलो कीजिएगा तो बहुत कुछ आपके लाइफ में चेंजेस आ सकते हैं। समय कैसा चल रहा है, ये आप बुक पढ़ रहे होंगे तो आपको गीता हो, रामायण हो, जो भी आप पढ़ रहे हो, बाइबल हो, जो कुछ भी पढ़ रहे हो, उसमें सब कुछ लिखा है। इसलिए हर कुछ सोच समझ कर आपको चलना है, ठीक है। ध्यान रखिएगा, प्यार अपनी जगह, जिंदगी अपनी जगह और इज्जत भी अपनी जगह है, ठीक है।
कौन कैसा है कोई नहीं जानता है ना बाबू। मैं तो यहाँ पे गाइड कर रही हूँ, एनर्जी चेक कर रही हूँ, हजारों लाखों लोग देख रहे हो, ठीक है। तो कलेक्टिव रीडिंग में तो जो पॉजिटिव वाइब्स आ रही है, लेकिन सबकी तो यहाँ कुंडली में लेकर बैठी नहीं हूँ, है ना। तो guidance को फॉलो इसलिए करती हूँ कि guidance फॉलो करेंगे तो कम से कम वो दिमाग में आप उतार पाएंगे और खुद से वो डिसीजन ले पाएंगे, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा। तो बहुत सारे व्यूअर्स पार्टनर आपके कमिटमेंट को लेकर फाइट झगड़े कर रहे हैं, एक ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है और आपसे कमिटमेंट चाह रहे हैं, आपसे मैरिज चाह रहे हैं, आपसे फ्यूचर प्लानिंग कर रहे हैं, आपकी वो रिस्पेक्ट करते हैं, ठीक है। तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, अपना ध्यान जरूर रखें, अपने इनर वॉइस की जरूर सुने। God bless you and thank you.